यूपी में ATS का ताबड़तोड़ एक्शन, सामने आए कई आतंकी कनेक्शन। एक महीने में चार आतंकवादी गिरफ्तार, कई राज्यों में फैले नटवर लालों के जाल। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है कैपिटल टीवी की खास पेशकश स्पेशल स्टोरी का। UP ATS ने एक महीने में चार आतंकवादियों को गिरफ्तार किया और जिन आतंकवादी संगठन से जुड़े जिन चार आतंकवादियों को ATS ने गिरफ्तार किया, उनके अन्य साथियों की कुंडली भी खंगाली जा रही है। हिंदू से बने मुस्लिम सद्दाम के तार किस किस से जुड़े हैं, इसकी छानबीन खुफिया एजेंसी कर रही है। वहीं आईएसआईएस से कितने और लोगों के तार जुड़े हैं, उनकी भी तलाशी तेजी से हो रही है। अयोध्या धाम में जहां भगवान श्री राम के मंदिर का निर्माण पूरा हो रहा है, तो सरयू नदी की सरहद पर आतंकवादियों के ठिकाने मिलना खतरे के संकेत देता है। जुलाई में ही आतंकवाद निरोधक दस्ता यानी कि ATS ने जिले से चार आतंकियों को गिरफ्तार किया। इनमें से किसी का तार अलकायदा से तो किसी का संबंध आईएसआईएस से जुड़ा पाया गया। हालांकि इनसे जुड़े तार की तहकीकात ATS अभी भी कर रही है। वहीं जाली दस्तावेज तैयार कर रहे बैंक और सरकार को करोड़ों रुपए का चूना लगाने वालों का मामला भी पुलिस पकड़ चुकी है। वहीं Nagaland, Assam, Bihar, पश्चिम बंगाल, Rajasthan में ठगी करने वाले गिरोह के सदस्यों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। जाली दस्तावेज तैयार कर रहे करोड़ों की भूमि का बेनामा और वसीयत कराने के मामले में एक साल में 80 से अधिक मुकदमे लिखे जा चुके हैं। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पकड़े गए आतंकी और नटवर लालों में अधिकांश युवा ही हैं। पुलिस जांच में पाया गया है कि बिना परिश्रम के और कम समय में धनवान बनने की चाहत में युवा जुर्म की राह अपना रहे हैं। एसपी अंकित मित्तल ने कहा कि संदिग्ध वालों की जांच कराई जाती है। ATS और अन्य जांच एजेंसियों को सहयोग किया जा रहा है। वहीं एक बार जुलाई महीने में पकड़े गए आतंकी पर एक नजर डालते हैं, जहां 1 जुलाई को देहात कोतवाली के करणपुर पठानपुरवा में भूमि खरीदकर अपना ठिकाना बनाने वाले सद्दाम शेख को ATS ने गिरफ्तार किया। जांच में सामने आया कि सद्दाम आतंकवादी संगठन अलकायदा हिजबुल मुजाहिदीन से जुड़ा है, जहां सद्दाम ने साल 2018 में पठानपुरवा में भूमि खरीदकर घर बनवाया और फिर साल 2010 में पठानपुरवा की रहने वाली रुबीना से सद्दाम ने शादी कर ली थी। उसके दो बेटे और एक बेटी भी है। सद्दाम पठानपुरवा को ठिकाना बनाने से पूर्व अपना नाम शफीउल्ला लिखता था। उसने शफीउल्ला के नाम से पहले भूमि खरीदी, इसके बाद वो साजिश के तहत शफीउल्ला से सद्दाम बन गया। सद्दाम के नाम से आधार कार्ड बनवाया गया और जाली शैक्षणिक अभिलेख भी तैयार करा लिए। सद्दाम अपनी पत्नी, ससुराल वालों और गांव के लोगों से अपने को अनाथ बताता था। ATS की जांच में पाया गया कि सद्दाम ने अपना धर्म करीब 24 साल पहले ही बदल लिया था। जहां पहले सद्दाम मूल रूप से एक हिंदू है, उसका नाम रंजीत सिंह है। वो मूल रूप से तरबगंज थाना बरसेड़ी गांव का रहने वाला है। साल 1999 में रंजीत घर से भाग गया था। वो अपने मित्र आसिफ के पिता के माध्यम से मुस्लिम धर्म अपनाकर आतंकवादी संगठन से जुड़ गया। वो पठानपुरवा को ठिकाना बनाकर आतंकवादी संगठन का कुनबा बढ़ाने का काम करने लगा। साथ ही इंटरनेट मीडिया पर बाबरी मस्जिद तोड़ने का वीडियो इंटरनेट मीडिया पर प्रसारित कर लोगों को भड़काने की साजिश करता रहा। ATS ने फिर एक और सफलता हासिल करते हुए 16 जुलाई को तरबगंज थाने के दीनपुरवा के रहने वाले पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई एजेंट मोहम्मद रईस को गिरफ्तार किया। मोहम्मद रईस पाकिस्तान के लिए जासूसी करता था। दरअसल मोहम्मद रईस मुंबई के एक होटल में वेटर का काम करता था। वहीं वो अरमान से मिला। बाबरी मस्जिद की शहादत का जिक्र कर अरमान ने रईस को आईएसआई एजेंट बना दिया। फिर मोहम्मद रईस पाकिस्तान के लिए जासूसी करने लगा। फिर इसके बाद दो दिन बाद ही 18 जुलाई को ATS ने वजीरगंज थाने के दुआबा के रहने वाले मोहम्मद रईस के साथी सलमान को गिरफ्तार किया था। ATS की जांच में पाया गया कि मोहम्मद रईस के गांव दीनपुरवा का रहने वाला अरशद उर्फ मुकीम भी आईएसआई से जुड़ा हुआ है। फिर ATS ने अरशद उर्फ मुकीम को 27 जुलाई को गिरफ्तार किया था। अरशद गोंडा के तरबगंज थाना क्षेत्र के स्थित बीनपुरवा रामापुर गांव का रहने वाला है। गांव में चर्चा थी कि वो खुद को आत्मसमर्पण करने जा रहा है। उस पर आतंकी गतिविधियों में संलिप्त होने के आरोप लगे थे। वहीं आपको बता दें कि मोहम्मद रईस से पूछताछ में उसके अरशद का नाम सामने आया था। अरशद भी मोहम्मद रईस के गांव रामापुर दीनपुरवा का ही रहने वाला है। अरशद भी मोहम्मद रईस के संपर्क में था और जासूसी के लिए वांछित सूचनाएं जुटाकर उसके साथ साझा करता था। वहीं मुकीम की मां शाहिदा ने बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि आईएसआई एजेंट मोहम्मद रईस से मेरे बेटे मुकीम का संबंध था, उठना बैठना था, अच्छे रिलेशन थे। अरशद की मां आगे कहती है कि रईस मेरे घर पर नहीं आता था, बाहर मेरे बेटे से मिलता जुलता था। मोहल्ले में रहने की वजह से बचपन से ही दोस्ती थी। मुकीम दसवीं पास है और पैसे की तंगी की वजह से हम उसे आगे पढ़ा नहीं पाए।
UP ATS लगातार आतंकवाद की कमर तोड़ने में जुटी है। वहीं जांच पड़ताल कर रही टीम ने पाकिस्तानी एजेंट की कस्टडी रिमांड के दौरान गोंडा पुलिस से सहयोग की अपेक्षा की थी। आपको बता दें कि पाकिस्तानी संगठन से जुड़े इन चार आतंकवादियों को ATS ने गिरफ्तार किया है। उनके अन्य सहयोगियों की कुंडली भी ATS खंगाल रही है। हिंदू से बने मुस्लिम सद्दाम के तार किस किस से जुड़े हैं, इसकी छानबीन खुफिया एजेंसी कर रही है। वहीं आईएसआई से कितने और लोगों के तार जुड़े हैं, उनकी भी तलाश तेजी से है। वहीं सूत्र के मुताबिक 14 लोग जांच के दायरे में हैं। इन्हें ATS कभी भी हिरासत में लेकर पूछताछ कर सकती है। ATS की जांच में पाया गया है कि गिरफ्तार किए गए आतंकी बाबरी मस्जिद की शहादत और भारत में मुसलमानों पर हो रहे जुल्म की काल्पनिक तस्वीरें दिखाकर लोगों को आतंकवादी संगठन से जोड़ते थे। सूत्रों के मुताबिक आतंकवादियों की सक्रियता सरयू की सरहद पर इसीलिए बढ़ती जा रही है कि वो सड़क और नाव से अयोध्या जी में आसानी से प्रवेश कर सके। इनका मकसद कुछ भी हो, लेकिन एक महीने में चार आतंकियों का पकड़ा जाना अच्छा संकेत बिल्कुल नहीं है, जो बहुत सारे सवाल खड़े करता है। अब आगे पकड़े गए जालसाजी के आरोपियों पर एक नजर डालते हैं, जहां सरकारी कर्मचारियों की जाली आईडी बनाकर जेपीएफ के नाम पर लाखों रुपए का गबन करने के मामले में पुलिस बीते साल तरफगंज के प्रदीप दुबे, इमलिया गुरदयाल के अरुण, नवाबगंज के नानमून मौर्य और राजेश पाठक को गिरफ्तार कर चुकी है। जालसाजी कर 32 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी किए जाने का मामला भी पकड़ा जा चुका है। इस मामले में आरोपी साहेबगंज के अमित कुमार अग्रवाल को पुलिस पूर्व में गिरफ्तार कर चुकी है। Nagaland, पश्चिम बंगाल, Assam, Bihar के साथ साथ कई राज्यों में जाली दस्तावेज से बैंकों में खाता खोलकर बैंकों को चूना लगाने वाले गिरोह को भी पुलिस पकड़ चुकी है। इसके साथ ही आरोपी परसपुर के दिवाकर और अरविंद को पुलिस पूर्व में गिरफ्तार किया। ऐसे ही फर्जी आधार कार्ड और नकली नोट संचालित करने वाले गिरोह का भी पुलिस पर्दाफाश कर चुकी है। जाली दस्तावेज तैयार कर दूसरों की भूमि की वसीयत कराने के मामले में भी 80 से अधिक मुकदमे लिखे जा चुके हैं। इनमें 123 से अधिक आरोपी हैं। यूपी पुलिस ने पहले ही एक महीने में चार पाकिस्तानी एजेंट्स को गिरफ्तार किया और अभी भी उनसे जांच पड़ताल की जा रही है। वहीं इसी के साथ कई जालसाजों को भी गिरफ्तार किया गया है, जो जाली दस्तावेजों का इस्तेमाल कर करोड़ों की चोरी कर रहे थे। वहीं ATS आतंकवादियों और जालसाजों से जुड़े तार की तहकीकात भी अच्छे से कर रही है। वहीं जाली दस्तावेज तैयार कर बैंक और सरकार को करोड़ों रुपए का चूना लगाने वालों का मामला भी पुलिस की पकड़ में आ चुका है। साथ ही Nagaland, Assam, Bihar, पश्चिम बंगाल, Rajasthan में ठगी करने वाले गिरोह के सदस्यों को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जिससे ये तो साफ है कि ये नटवर लालों के कई राज्यों में जाल फैले हुए हैं।
स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।